हेलो एवरीवन, स्वागत करती हूँ आप सबका आपकी अपनी क्लास में। प्यारे बच्चों, पिछली वीडियो में हमने कई वर्णों की पहचान की है। आइए इस वीडियो में देखते हैं आपको कितने वर्णों की पहचान हुई है।
पहचानें, मिलाएं और बोलें। प्यारे बच्चों, हमें यहाँ पर कुछ पिक्चर्स दी गई हैं और इनके नीचे इनके नाम दिए गए हैं। बीच में हमें कुछ वर्णों की लाइन दी गई है। हमें इन वर्णों को पहचानना है और इस वर्ण से मैचिंग जो भी पिक्चर होगी हमें उसे मैच करना है। जैसे ये है र, र से रथ, र को रथ की पिक्चर से मैच कर देंगे। नेक्स्ट वर्ण है घ, घ से घड़ी, तो हम घ वर्ण को घड़ी की पिक्चर से मैच कर देंगे। नेक्स्ट वर्ण है तय, तय से तराजू, तय से हम तराजू को मैच करेंगे। नेक्स्ट वर्ण है मैं, मैं से क्या होता है? मछली, तो मैं को हम मछली से मैच कर देंगे। नेक्स्ट वर्ण है ख, ख से होता है खरगोश, तो हम ख वर्ण को खरगोश की पिक्चर से मैच कर देंगे। नेक्स्ट वर्ण है क, क से क्या होता है? कलम, तो क से हम कलम को मैच कर देंगे। बच्चों, मैं से मटर भी होती है, तो हम मैं को मटर की पिक्चर से भी मैच करेंगे। और तय से तराजू के साथ साथ तय से तरबूज भी होता है, तो हम तय को तरबूज से भी मैच कर देंगे।
बच्चों, आपको जो वर्ण दिखाई दे रहे हैं आप इनको इनकी पिक्चर से मैच करें। आप वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट लेकर के और इन वर्णों को इनकी पिक्चर के साथ मैच कर सकते हैं।
आओ कलश सजाएं। घड़े पर बनाई गई सजावट पर रंगीन पेंसिल घुमाएं। प्यारे बच्चों, हमें यहाँ पर एक घड़े का चित्र दिखाया गया है और हमें पेंसिल कलर से इनके ऊपर ऊपर इसी डिज़ाइन के ऊपर हमें इस प्रकार से ये डिज़ाइन हमें ड्रॉ करने हैं। इस प्रकार से इन सब के ऊपर ऊपर आप भी कलर पेंसिल से इसके ऊपर डिज़ाइन बना करके और इसमें कलर भी कर सकते हैं।
Thanks for watching.